नमस्कार फ्रेंड्स, मैं doctor Sumeet Jaiswal, plastic surgeon. आज हम आपसे बात कर रहे हैं राइनोप्लास्टी का सर्जरी के बारे में। कुछ हमने रिसेंटली कुछ लास्ट वीक कुछ सर्जरीज की थी राइनोप्लास्टी की, उसके बिफोर आफ्टर के इमेजेस आपसे शेयर कर रहे हैं और उसमें हमने क्या क्या प्रोसीजर करा वो बता रहे हैं। यदि आपका भी नाक अपनी नाक के प्रति सेटिस्फेक्शन लेवल कम है तो आप हमें उसका इमेजेस भेज सकते हैं और फिर हम उसे देख के बता सकते हैं कि उसमें क्या करने का ज़रूरत है, ज़रूरत है भी या नहीं, और उसका कितना कॉस्ट रहेगा। सो, ये कुछ फोटोग्राफ्स के माध्यम से हम आपको राइनोप्लास्टी प्रोसीजर समझाते हैं।
हाँ, ये हमारे पेशेंट हैं जो पंजाब से हमारे पास आए थे, thirty two year old male है, जिनकी प्रॉब्लम है कि नोज़ काफ़ी ब्रॉड है, जो अपर पार्ट है वो भी ब्रॉड है, लोअर पार्ट में भी चौड़ाई ज़्यादा है, टिप जो है दबी हुई है और टिप ब्लंट है, शार्प नहीं है। सो, इसमें हमने अपर पार्ट में बोन को ब्रेक करा, ऑस्टियोटोमी करा, उसे इनवर्ड मूवमेंट कर दिया ताकि जो विड्थ है वो कम हो सके और हाइट भी बढ़ जाए। लोअर पार्ट में हमने एलर बेस रिडक्शन किया है और जो कार्टिलेजेस हैं लोअर लेटरल कार्टिलेज के उसका रिडक्शन किया है ताकि लोअर पार्ट का विड्थ कम हो सके और टिप में शार्पनेस आ सके। साथ ही टिप को लिफ्ट किया है, टिप की चौड़ाई को कम किया है और इसमें एक प्रॉपर फेस के हिसाब से उन्हें चेहरा के हिसाब से नोज़ देने का ट्राई किया है। अभी इसमें ग्रेजुअली और इम्प्रूवमेंट होता है अगले कुछ हफ्तों में। ये दूसरा पेशेंट है जो कि फीमेल पेशेंट है जो हमारे पास हैदराबाद से आए थे, जिनकी प्रॉब्लम प्रॉब्लम थी किसी लोअर पार्ट जो नोज़ का है वो ब्रॉड है, टिप जो है वेल डिफाइंड नहीं है। तो इसमें हम लोगों ने एलर बेस रिडक्शन के साथ साथ टिप प्लास्टिक प्रोसीजर करा है और लोअर पार्ट जो नोज़ का है उसे करेक्ट करा है, उसकी विड्थ को कम किया है, उसकी हाइट हाइट को बढ़ाया है, शार्पनेस को बढ़ाया है। इसमें ये फ्रेश इमेज है करीब वन वीक बाद की। इसमें ग्रेजुअली स्वेलिंग कम होगी अगले दो से तीन महीने में, तो इसमें और इम्प्रूवमेंट होगा क्योंकि लोअर पार्ट जो नोज़ का है वहाँ का जो स्वेलिंग रहता है वो लंबे समय तक रहती है, वो सबसे लास्ट में जाती है। आ, ये दूसरा पेशेंट है जो कि पंजाब से आया था। अगेन इनका जो नोज़ है काफ़ी ब्रॉड है, इसमें हम लोगों ने हड्डी को ब्रेक करा है, ऑस्टियोटोमी करा, उसकी विड्थ को कम करने के लिए टिप को शार्प करा है और रिडक्शन राइनोप्लास्टी करा है। आ, ये जो अनदर पेशेंट बिहार से आया है पेशेंट ये है। आ, इसमें जो प्रॉब्लम है कि जो इनका नोज़ है इसका नॉस्ट्रिल काफ़ी बड़े बड़े हैं। जब वर्म आई व्यू में आप देख सकते हैं कि नॉस्ट्रिल जो है होल्स काफ़ी बड़े हैं, ब्रॉड नोज़ है, लोअर पार्ट का चौड़ाई ज़्यादा है, टिप पूरा दबा हुआ है। तो इसमें हमने एलर बेस रिडक्शन किया है, विड्थ को कम किया है, हाइट को बढ़ाया है। जब हम हाइट को बढ़ाते हैं तो साइमल्टेनियसली चौड़ाई भी कम हो जाती है। टिप प्लास्टिक प्रोसीजर करा है। आ, ये जो लास्ट पेशेंट आपको दिखा रहे हैं इसमें आ, ये गर्ल है जो गुजरात से आई थी हमारे पास, जिसमें कि ब्रॉड नोज़ है, इसकी डिप्रेस्ड नोज़ है और इसमें हमने जो है ईयर कार्टिलेज को यूज़ करा है क्योंकि वो पेशेंट जो है सिलिकॉन यूज़ नहीं करना चाहता था, तो हमने कान का कार्टिलेज लेके दोनों ईयर का कार्टिलेज लेके हमने डॉर्सम ऑगमेंटेशन किया है। साथ ही एलर बेस रिडक्शन, एला का साइज़ कम किया है और टिप को प्लास्टिक किया है।